UMARIYA जिले के चंदिया थाना अंतर्गत ग्राम खेरवार में रेत के विवाद को लेकर दो गुटों के आपसी संघर्ष में गोलियां चली, जिसमें एक युवक की घटनास्थल पर ही मौत हो गई और दो युवक घायल हो गए। घायलों में एक व्यक्ति गंभीर रूप से घायल है, jabalpur उसे रेफर किया गया। madhyapradesh में नई रेत नीति लागू होते ही रेत माफिया रेत खदानों को लेकर सक्रिय हो गए, जिसके चलते अब छोटे शहरों में भी गैंगवार जैसी घटनाएं घटने लगी। मामला UMARIYA जिले के चंदिया थाना का है, जिसमें गोली चलने के साथ कई गाड़ियों को भी नुकसान पहुंचाया गया।
आवाज़ आ रही थी ज़्यादा तो मैं को कि दौड़ दौड़ो बचाओ बचाओ मतलब ऐसे बोल रहे थे। उस जगह मैं घर से बाहर नहीं निकला। एक दो बार मतलब आवाज़ पड़ा कि जैसे आ रही थी बस हो गया। कल ही स्टार्टिंग किए थे, वैसे चल रही थी पहले। अभी कल मालूम पता नहीं कितनी आई, पहले तनु दीक्षित की चल रही थी तो वो परेशानी बहुत हो रही, लेकिन अब गांव के नहीं बोल रहे हैं तो हम क्या बोलें अकेले। रेता निकल रहा है, वाटर लेवल घट रही है पानी की, गहरा हो रहा है, आदमी परेशान वैसे है, है ना।
यहाँ के रेत खदान चालू हो रही है और बंद हो रही है, हम कोई मालूम नहीं कौन ले रहा है कौन नहीं ले रहा। तो हमारे गांव का तो माहौल शांति रहे, हमारे खैरवार बराहटा ग्राम पंचायत शांति रहे, ये प्रार्थना है ग्राम कमलनाथ जी सरकार से। अब ये माहौल डरे हैं सब लोग।
जब हमारे संवाददाता घटनास्थल और गांव का जायजा लेने खेरवार गांव पहुंचे तो सड़कें सूनी थी, गांव के निवासियों के झोपड़े टूटे थे, गांव में सन्नाटा था। वहां के लोग अब दहशत के साये में जीने को मजबूर है। ग्रामीण कैमरे के सामने कुछ भी कहने से डरते नजर आए। ग्रामीणों ने मुख्यमंत्री कमलनाथ से मांग की कि गांव के लोग शांति से जीना चाहते हैं और ग्रामीणों की मांग है कि शासन प्रशासन कोई ठोस कदम उठाए जिससे कि ग्रामवासी शांति से जी।
इधर नहीं रहा, मैं गांव में रहा, लेकिन इस जगह से जो यहाँ कांड हुआ तो यहाँ के जो निवासी हैं अगल बगल वाले बता रहे हैं, दहशत खा के लोग मैड़ा छोड़ के खेत छोड़ के भागते हैं। यहाँ दहशत का समय, यहाँ लोग आके और ये रेत वाले क्या करते हैं, हंगामा मका-, मचाते हैं, मारपीट करते हैं। अब ये नहीं जानते कि वो लोग कहाँ से आते हैं, कैसा करते हैं। ये रात ही रात इनका सब कुछ हो जाता है सर। गोली भी चली है, बता रहे हैं ग-, गाँव वाले। मैं तो व्यक्तिगत गाँव में था रात में जिस समय हुआ है।
वहीं चंदिया थाना में ये तीनों आरोपियों के खिलाफ धारा लगाते हुए मामला दर्ज कर लिया गया। आरोपी अभी भी पुलिस की पकड़ से बाहर बताए जा रहे हैं।
ऐसा है कि मैं मेरी कल जिला गश्त थी तो मैं पाली में था। एक बज के चौंतीस मिनट पर कंट्रोल ने बताया कि खैरवार गांव में गोली चल गई है। कॉलर का नंबर दिए, कॉलर से मैंने बात किया तो बोले कि दो आदमी को गोली लगी है। मैं वहाँ तत्काल अपने वरिष्ठ अधिकारियों को अवगत कराते हुए तत्काल यहाँ पर पहुँचा और अपने थाने के जो फोर्स शेष थी उनको वहाँ रवाना कर दिया। घटना घटनास्थल पर गए थे, ये गाड़ियों के कांच वगैरह सब फूटे।
जब से नई रेत नीति लागू हुई है, madhyapradesh का ये पहला जिला है जहां पहले ही दिन गैंगवार हुआ। एक युवक की मौत हो गई और दो लोग घायल हो गए। ये UMARIYA जिले का पहला मामला नहीं जहां पर कई बार रेत के मामले में गोलियां चल चुकी है। ब्यूरो रिपोर्ट, khabarbaannews, UMARIYA।